जैसे कृष्णा बच्चू, ओनलाइन ग्लास में आपका फ्रिस्टय स्वागत है, ओनलाइन ग्लास में आज हम गणित विसे की टोपिक आकृतियों के बारे में अध्यान करेंगे, आकृतियां बहुत तरेकी होती है, मगर हम एकुछ खास आक्रितों के बारे में पढ़ेंगे जो हमारे चारो और रोजाना में दिखाई देती है, जैसे वरताकार, वरगाकार, आईताकार, त्रिभूज और अंडाकार, ठीके, इन आकृतों के बारे में आज हम पढ़ेंगे, तो ये देखिए बचो, आपको ये गोल घेरा दिखाई देरा, तो इसे क्या कहते हैं, वरत, क ये कैसी आकरती हो गई, वरताकार. अब जैसे मापकी मम्मी की बिंडी है, एक दम गोल होती है, और आपने जो रोटी होती है, ये ये आपको लाइने एक दम बराबर दिखाई देरीए न, तो चार बराबर रेखा से गिरीवी जो आकरती होती है, वो क्या कह देंना आती है, तो यह रेखाएं इससे क्या कहते हैं यह रेखा एक बिंडो से दूसरे बिंडो फिर खतम होती है अनन तक चलती रहती वो क्या कहते हैं तो यह जो चारो लाइन बराबर है तो यह क्या केलाएगा. वर्ग. ठीक है? फिर अगली आकर्ती है हमारी आयत. आयत किसे कहते हैं? तो देखिए ये जो आमने सामने की जो लाइने होती है, रेकाν होती है, वो बराबर होती है आयत की. ये लंबी है और ये क्या है? अभी ये देखिए, आप कहोगे मैंडम इसमें भी कौने है इसमें भी कौने है तो ये तो है एकदम बराबर आकरती और ये कैसी है थोड़ी लंबी है ना चोड़ाई इसकी कम है लंबाई ज्यादा है चोड़ाई ज्यादा है और लंबाई इसकी कम है तो देखिए आमने सामने की बुजाएं बराबर हो वो आकरती क् कहलाएगी आयात फिर देखिए यह है त्रिबूच क्या है त्रिबूच जो तीन रेखाओं से घिरावा हो गिरिवी आकरती क्या कहलाएगी त्रिबूच इसमें कितनी देखिए इसमें चार लाइन है चार रेखाएं हैं इसमें भी चार रेखाएं हैं और इसमें तीन तो यह आकृती हो गई तो या इंदा कर अकृती गलत हो जाएगी तो ट्रभूज की तीनों समान आकरति होती है और तीन रेखाऊंस गिरी भी आकरति क्या कहलाएगी त्रभूज फिर है अंडा कार आकरती ये देखिए अब आपने उपर देखी थी गोल आकरती ये तो एकदम गोल है ना और ये थोड़ी लंबाई में गोल है तो ये हो गई अंडा कार अंडा देखा है अपने अंडा ऐसा ही होता है ये ना तो ये हो गई अंडा कार आकरती अब देखिए आकरतियों के बारे में हमने अत्यन कर लिया है तो अब उन आकरतियों से संब्धित कुछ प्रस्न कर लेते हैं मिलान कीजिए, पहला प्रस्न है, मिलान कीजिए, अब गैन जैसे आकरती, गैन जैसे आकरती कैसी हो गई, व्रताकार आकरती, बोल, व्रत की आकरती हो गई, गैन जैसे, अब इधर और इधर, दोनों तरफ हमें कुछ आकरतिया दी गई है, लाइं बाइं तरफ, तो इन में से हमें लाइन केंच के मिलान करना है कि गैन जैसे आकरती कौन-कौन सी है ठीक है तो सबसे पहले ये देखे ये आकरती आपको गैन जैसे दिखाई दे रही है नहीं तो कैसे दिखाई दे रही है सिलेंडर की जैसे या बेलनाकार तो यह आकरती तो गैन जैसे नहीं है, तो इसको हम मिलान नहीं करेंगे फिर देखिए नीम्बू, नीम्बू कैसा दिखाई दे रहा है, गोल दिखाई दे रहा है तो नीम्बू को हमने मिलान कर दिया, फिर देखिए फुटबॉल फुटबॉल गैंड जैसा है, गोल है, तो इसको हमने मिलान कर दिया, गैंड से फिर तरबूच, तरबूच कैसे आकरती का होता है, गोल होता है, गैंड जैसे आकरती का होता है तो त्रिबूज को भी हमने मिलान कर दिया पीछ देखिये बच्चों, अगले आकरती है हमारी ئेट इट, गैन जैसे होती है नहीं, तो गैन को हम इट से मिलान नहीं करेंगे, क्यूंकि इट गोल नहीं है, कैसी है इट इट का आकार कैसा है, आयत का कैसा है आईताकार अब लड्डू लड्डू कैसा है गोल है गैंद कैसी है गोल है तो गैंद जैसे आकरती कौन से हो गई लड्डू की भी गैंद जैसे आकरती हो गई फिर देखिए, ड्रम जैसे आकरती, अगली कौन से है, ड्रम जैसे आकरती, यह देखिए, ड्रम है, लंबा है, और यहां से बंद है, तो ड्रम जैसे आकरती देखिए, बोटल कैसी है, ड्रम जैसे आकरती की है, यह मिलान कर दिया, मोमबत्ती, मोमबत्ती भी ड्रम जैसे आकर तो मिलान नहीं करेंगे। अब ये पैंसिल, पैंसिल ड्रम की आकरती का है, इसको हमने मिलान कर दिया, फिर अगली आकरती है हमारी संदूग जैसी आकरती, कौन कौन सी है, उसको मिलान करना है, तो देखिए, लड्डू, संदूग कौन सी आकरती का है, आयत, कौन सी आकरती का है, आयत जैसा दिखाई द मिलान करेंगे तो यह भी एक संदूक की है तो दूसरा संदूक से मिलान कर देते हैं संदूक जैसे आकरिति है फिर है म Twenty 12 माचिस भी कैसा है संदूग जैसे आकरिति की है मिलान कर लिया अब यह maior की अंह lebih care ठीक है तो संदूग की आकरती की हो गई हीट अब तेल कडिबा तेल कडिबा भी एंट की आकरती की नहीं है तो गैंट को özंव संदूग की लाकुते से मिला नहीं परेंगे, ठीक है?